Hello students, welcome to Engineer's Pathshala. आज हम लोग न्यू यूनिट स्टार्ट करेंगे जिसका नाम क्या होगा, सिंप्लीफिकेशन। ठीक है, सिंप्लीफिकेशन ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट हो जाता है क्योंकि कैलकुलेशन करना आप लोग इसी कंसेप्ट से सीखने वाले हैं। ठीक है, चाहे कोई सा भी क्वेश्चन जब सॉल्व करते हैं तो उसमें कैलकुलेशन का पार्ट होता है, तो कैलकुलेशन के लिए जो सही स्टेप होता है वो क्या होता है, वो इस यूनिट में हम लोग समझने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दो चीज़ आपको याद होना चाहिए। सबसे पहला जो मैं इसके प्रीवियस लेक्चर में ही बता चुका हूँ वो क्या है आपका, जो बीज गणित का जो फॉर्मूलाज बताया था ना मैं, ठीक है, उस फार्मूला को आपको पता होना चाहिए, वो फार्मूलाज आपको पता होना चाहिए। आज मैं अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है ना, वो फार्मूला को मैं आज नहीं बताने वाला हूँ, तो पहले ही बता दिया हूँ। आप लोग जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें जाके देख लीजिए क्या क्या फार्मूला मैं बताया हूँ, ठीक है ना, छः सात ठोक फार्मूला बताया था मैं वहाँ पर, वो फार्मूला आपको याद होना चाहिए। ठीक है, और दूसरा बात, बस एक चीज़ आपको पता होना चाहिए जो कि है बॉड मास। ठीक है, उसके बाद ये वाला यूनिट ख़त्म है। ठीक है, बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ठीक है, बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है ऑफ, डी का मतलब होता है डिवीजन, एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, ए का मतलब होता है एडिशन और एस का मतलब होता है सब्सट्रैक्शन। ठीक है, आ गया समझ में इतना। बी का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट, लिख दो क्या, ब्रैकेट। उसके बाद ओ का मतलब होता है ऑफ और डी का मतलब होता है डिवीज़न और एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, ए का मतलब होता है एडिशन और एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन। ठीक है, और एक चीज़ और याद रख सकते हो, इससे भी पहले आपका ब्रैकेट से भी पहले अगर किसी क्वेश्चन में बार लगा है, ठीक है ना, बार को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं जैसे कि एक्स लिख देते हैं, एक्स का बार, तो ये भी हमको पहले सॉल्व करना पड़ता है। ये एक्चुअली में क्या है, सॉल्यूशन का स्टेप है, ठीक है, कैलकुलेशन का स्टेप है। सबसे पहले आप लोग बार को सॉल्व करोगे, फिर ब्रैकेट, अगर ब्रैकेट मतलब समझ गए ना, ब्रैकेट अगर रहेगा किसी क्वेश्चन में उसको सॉल्व करोगे, फिर ओ ऑफ का मतलब एक्चुअली में मल्टीप्लिकेशन ही होता है, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन ही है, लेकिन ऑफ जब लिख देगा ना मल्टीप्लिकेशन के साइन की जगह में, तो उसको पहले सॉल्व करना है डिवीजन से भी, ठीक है। उसके बाद डिवीजन के बाद मल्टीप्लिकेशन और एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों इंटरचेंज हो सकते हैं। कहने का मतलब पहले आप लोग एडिशन को सॉल्व कर सकते हैं, बाद में सब्सट्रैक्शन को सॉल्व कर सकते हैं, मतलब एक ये ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन बाकी को याद रखना है कि उसी क्रम में ही सॉल्व करना है, ठीक है। ऊपर नीचे करोगे तो आपका आंसर नहीं आएगा। इतना अगर समझ में आ जाता है तो ये यूनिट ख़त्म है। तो हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और उसको सॉल्व करते जाना, एकदम आसान आसान क्वेश्चन रहेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो है 24 Multiplied by twenty five plus twenty eight multiplied by ten minus forty five and divided by में फिफ्टीन। इसको सॉल्व करके बता देता हूँ। सबसे पहले आपको किसको सॉल्व करना पड़ेगा, डिवीज़न वाले पोर्शन को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। बॉडमास में अगर देखा जाए तो ये कितना हो जाएगा आपका, पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करोगे दो सौ अस्सी हो जाएगा। उसके बाद समेशन का साइन अपने जगह में रहेगा। इन दोनों को सॉल्व करो, पच्चीस चौक सौ तो दस और पच्चीस दूनी पचास तो ये हो गया छः सौ, ठीक है। छः सौ प्लस दो सौ अस्सी कितना हो जाएगा, आठ सौ अस्सी। आठ सौ अस्सी माइनस तीन कितना हो जाएगा, एट सेवन सेवन, <clears throat> ठीक है। और यही आपका आंसर हो जाएगा। एकदम आसान क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करो। नेक्स्ट क्वेश्चन करना point five plus twelve point five and plus में point two five and multiply में zero point zero five and minus में हो जाएगा zero point zero one two five. तो इसमें आपको क्या दिख रहा है, मल्टीप्लिकेशन को सबसे पहले सॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद तो प्लस माइनस को ऊपर नीचे कर सकते हो। तो इन दोनों को सॉल्व करो तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, पॉइंट चार के बाद लगने वाला है तो ये हो जाएगा point zero one two five और माइनस में पहले से point zero one two five था और प्लस में इसको उतार देना, तो यहाँ पर से ये दोनों कट गया। एक्चुअली में इन दोनों को अब जोड़ दो वही आंसर हो जाएगा। तो ये दोनों कट जाएगा ना, आपका प्लस था एक और एक आपका क्या था, माइनस था, तो आपका आंसर कितना आ गया, आपका आंसर कितना आ गया, ये हो गया थर्टीन, ठीक है ना, थर्टीन ही आपका आंसर आ गया। आ गया कि नहीं, इतना समझ में आता है ना, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करना, नेक्स्ट क्वेश्चन करना, देखो ये ठीक ठाक क्वेश्चन है थोड़ा। Forty eight into four minus में सिक्सटीन इंटू सिक्स डिवाइड में कर दो आप लोग ट्वेंटी इंटू थ्री प्लस में कर लो one by four into forty eight and यहाँ पर लिखो of three by four. Of या फिर हिंदी में क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, का, ठीक है ना, का, ऐसा करके दिया जा सकता है। तो बस इसको सॉल्व करो। तो इसको सॉल्व करोगे तो सबसे पहले का को हटाओगे तो उसके जगह में क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई का साइन आ जाएगा, लेकिन मतलब कुछ नहीं होगा, अंदर आप लोग मल्टीप्लाई मत कर देना, इसको बस साइन को चेंज कर दो थ्री बाई फोर। उसके बाद फिर इधर को सॉल्व करो लेफ्ट साइड को, लेफ्ट साइड को सॉल्व करने के बजाय कॉमन भी निकाल सकते हो, ठीक है ना, स्मार्ट अप्रोच रखा करो। तो यहाँ पर से मैं क्या चीज़ को कॉमन निकाल दूँ, चार तो कॉमन निकल ही रहा है, उसके अलावा छः भी कॉमन निकल रहा है, मतलब चौबीस कॉमन निकाल सकते हो। तो चौबीस दूनी अड़तालीस और ये हो गया चार अपने जगह में है, और यहाँ पर क्या बच जाएगा, हम्म, चार यहाँ से कॉमन निकला था तो चार चौक सोलह, ठीक है ना, चार ही बस तो बचेगा यहाँ पर, ठीक है। अरे चार और छः कॉमन निकला तो छः कॉमन निकल गया, और चार कॉमन निकला तो चार चौक सोलह बचा है, सिर्फ इतना ही बचा है। नीचे में आप लोग क्या कॉमन निकाल सकते हैं, पहले तो चाहे तो इसको हम लोग वो भी कर सकते हैं ना, काट भी सकते हैं, तो काट तो कोई दिक्कत नहीं है, चार एकम चार, चार दूनी आठ, और मेरे ख्याल से बारह कॉमन निकल जाएगा, तो बारह कॉमन निकाल दो, ठीक है। बारह जब कॉमन निकालोगे तो तीन इधर से और चार इधर से, चार पंचे बीस, पाँच बच जाएगा और प्लस में यहाँ पर वन बच जाएगा, तो ये दोनों एक दूसरे से कट भी जाएगा, ठीक है। इसके बाद इसको सॉल्व करो तो चार दूनी आठ माइनस चार कितना हो जाएगा, चार बटे छः गुणे तीन बटे चार एंड मल्टीप्लाइड बाई में दो। उसके बाद चार और चार तीन दूनी, मतलब आंसर कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। आंसर कितना आ गया, वन आ गया। तो देखो हम लोग जब आंसर निकाल लेते हैं ना तो उसी में पता चल जाता है कि हम लोग सही बनाए हैं कि नहीं, ठीक है। एकदम आसानी से जब सब चीज़ कट जाता है और आंसर एकदम स्वीट सा आ जाता है आपको, तो उसका मतलब समझना कि हम लोग सही बना रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करना, नेक्स्ट क्वेश्चन करना दो सही तीन बटे चार एंड डिवाइड का साइन लगाना, चार सही पाँच बटे चार एंड का लिखना, का या फिर ऑफ, दो सही तीन बटे आठ, तीन है नहीं तीन बटे आठ एंड मल्टीप्लाइड बाई थ्री सही चार बटे पाँच, ऐसा करके आपको क्वेश्चन दिया गया है। इसको आराम से पहले सॉल्व करो, ठीक है ना, सॉल्यूशन करो इसको और इसका आंसर मेरे को बताओ क्या हो जाएगा। ये इसको करने आता है ना, पहले तो चेंज करना पड़ेगा, ऐसे में तो सॉल्व नहीं होगा। तो चार दूनी आठ, आठ तीन ग्यारह बटे चार, इसको लिख सकता हूँ ना, ऐसा आपको चेंज करने आना चाहिए। उसके बाद चार चौक सोलह, सोलह पाँच कितना हो जाएगा, इक्कीस बटे चार, और क के जगह में मल्टीप्लाई मत लिखो, मल्टीप्लाई लिखोगे ना तो आप लोग क्या करेंगे, कंफ्यूजन हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको का ही रहने देते हैं और उसके बाद फिर ये कितना हो जाएगा आपका, चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे आठ एंड मल्टीप्लाइड बाई में क्या हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चार क्या हो जाएगा उन्नीस, ठीक है, और उन्नीस बटे पाँच, दो सही तीन बटे चार और चार सही पाँच बटे चार, ये सबको चेंज करोगे तो इस रूप में आ जाएगा क्या, पहले सही किए हैं कि नहीं चेक कर लो। तो चार दूनी आठ तीन ग्यारह, ग्यारह बटे चार हो गया, चार चौक सोलह पाँच क्या हो जाएगा इक्कीस बटे चार हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर आठ दूनी सोलह और सोलह तीन कितना हो जाएगा, यहाँ पर गड़बड़ कर दिया ना मैं, देखो ये क्या हो जाएगा आपका आठ दूनी सोलह और सोलह और तीन कितना होता है उन्नीस होता है ना, उन्नीस बटे आठ, और ये कितना हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस बटे पाँच, ठीक है। अब सही किया हूँ ना, ठीक। तो इसको आप लोग सॉल्व करो और आंसर बताओ, ये एकदम आसान क्वेश्चन है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग किस किस पोर्शन को सॉल्व करेंगे, का को सॉल्व करेंगे, तो इक्कीस बटे चार एंड मल्टीप्लाइड बाई में उन्नीस बटे आठ हो जाएगा, ठीक है। अब तो ये कट what नहीं रहा है तो इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, नेक्स्ट स्टेप में इसको ऐसे ही रहने दो, इक्कीस बटे उन्नीस और ये आठ चौक बत्तीस हो जाएगा, ग्यारह बटे चार को उतार दो और इधर क्या था आपका उन्नीस बटे पाँच था, ठीक है। और उसके बाद ये इसको सॉल्व करोगे, डिवाइड पहले सॉल्व होगा, तो बस ये क्या होगा, ग्यारह बटे चार एंड थर्टी टू बाई उल्टा हो जाएगा, ठीक है ना। इतना तो आपको बनता होगा I think. अरे ये जो पोर्शन है क्या हो जाएगा, ग्यारह बटे चार के नीचे में आ जाएगा, ठीक है, डिवाइड मतलब, और फिर वो ऊपर चल देगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा एक दूसरे से। इसके बाद क्या है, जो काटना फिटना है काटो फिटो, मतलब जो कट रहा है उसको ये चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, और कुछ कट रहा है क्या, और कुछ तो कट नहीं रहा है, तो आपका आंसर यही हो जाएगा एटी एट बाई इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, यही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, चलो बनाओ नेक्स्ट क्वेश्चन बनाना, ये बनना चाहिए आप सब आप लोगों से। तीन बटे चार हो जाएगा, one plus one by three हो जाएगा, एंड मल्टीप्लाइड बाई में one plus two by three हो जाएगा, एंड मल्टीप्लाई में one minus two by five, and multiply में one plus six by seven, and last हो जाएगा, लास्ट लिखना, इसको थोड़ा इधर कर लेते हैं, ये हो जाएगा आपका one minus twelve by thirteen. तो इसको सॉल्व करके बता दो क्या आंसर आएगा। सबसे पहले ब्रैकेट को खोल लो, ब्रैकेट को सॉल्व कर लो, तो ये हो जाएगा तीन और एक चार बटे तीन एंड मल्टीप्लाइड बाई में पाँच बटे तीन मल्टीप्लाइड बाई में पाँच तीन तीन बटे पाँच, और ये हो जाएगा सात छः तेरह बटे सात एंड मल्टीप्लाइड बाई में एक बटे थर्टीन। सब कट जाएगा, देख लेना I think, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में जनरली सब कट जाता है। लेकिन यहाँ पर बच क्या गया, वन बाई सेवन, तो वन बाई सेवन ही आपका आंसर हो गया, ठीक है। इतना आसान क्वेश्चन, ये सब बोनस क्वेश्चन रहते हैं अगर आ गया एग्जाम में तो, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को आगे करना है, रुक जाओ क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं, चलो एक क्वेश्चन लिखना, 640 का, का या फिर of 150% plus forty is equals to x of 120% plus 160। इसको सॉल्व करके बताओ क्या आंसर आएगा। एक्स की वैल्यू बताना है, जाहिर सी बात है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको 640, 150 है एक्चुअली में, वैसे एक स्टेप को मैं स्किप कर दूँ क्या, 100 नहीं करता यार, शुरुआत में बता ही देता हूँ। एक्चुअली में परसेंट जब हटेगा तो डिवाइड में 100 आ जाता है, उसके बाद फिर 40 इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा एक्स का मतलब यहाँ मल्टीप्लाई कर देता हूँ क्योंकि और मल्टीप्लाई तो है नहीं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये 120 बाई हंड्रेड एंड प्लस में 160, ये दोनों कट जाएगा, और 15 चौक कितना होता है, 60 होता है, ठीक है, और छः बचा पंद्रह छक्का नब्बे, नब्बे और छियानवे, ठीक है ना, नब्बे छः। उसके बाद ये 40 जुड़ेगा तो 1000 भी हो जाएगा, ठीक है, 1000 में 160 घट जाएगा, और ये बारह बटे दस लिख सकते हो इसको, ठीक है।
एक हज़ार में एक सौ साठ घटाओगे तो कितना आएगा, आठ सौ चालीस आएगा, ठीक है। आठ सौ चालीस गुणे दस बटे बारह लिख सकता हूँ क्या इसको मैं, लिख सकता हूँ बारह सत्ते चौरासी, तो सात सौ आंसर आ गया क्या, ठीक है। एकदम आसान क्वेश्चन था ना। चलो एक क्वेश्चन ऐसे टाइप का बनाओ तो, और क्वेश्चन दे रहा हूँ वो जल्दी से बनना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। एक्स का forty five percent plus ninety का thirty percent is equals to two one zero का थर्टी परसेंट, बता दो इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्या, ठीक है, और ये हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं समझ आता तो पहले ऐसे चेंज कर सकते हो, डायरेक्ट बनता है, डायरेक्ट भी बना सकते हो, तो टू वन ज़ीरो, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, मल्टीप्लिकेशन करना है, सौ सौ तो कट जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, तीन एकम तीन दूनी छः, माइनस में हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस सौ, और ये हो जाएगा फोर्टी फाइव। थोड़ा जल्दी बनाने की कोशिश किया करो, ठीक है ना। ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, ठीक है ना। बस इसको मैं क्या किया, सॉल्व किया, और कुछ तो किया नहीं, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, क्या आंसर आएगा, सिक्सटी थ्री हंड्रेड में जब ट्वेंटी सेवन हंड्रेड को माइनस करोगे तो तेरह में से सात गया, कितना हो जाएगा, तेरह में से सात गया छः, और उसके बाद पाँच में से दो गया तीन, तो बस इसको सॉल्व करो। छः से जा रहा है क्या, आए बारह से जा रहा है, देखो तीन से करते हैं, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन है ना, ये जीरो जीरो हो जाएगा, तीन एकम तीन और तीन पंचे पंद्रह, ठीक है। फिर तीन से कर लो, तीन चौक बारह, तीन पंचे पंद्रह, पाँच अट्ठे चालीस, अस्सी आंसर आ गया, ठीक। बस यही था। और इसके बाद हम लोग आगे करते हैं, लिखना क्वेश्चन, क्वेश्चन लिखना जल्दी से, पाँच दस मिनट में क्लास भी ख़त्म हो जाएगा। Point zero three two four minus zero point zero one two one and divided by में zero point zero point zero seven, इसको सॉल्व करो, आंसर बताओ। एकदम आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसको डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, एक दूसरे से माइनस करोगे, डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट जीरो सेवन से, टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन अगर आपको फॉर्मूलाज अगर याद होंगे और आपको समझ में आ गया कि ये एक्चुअली में फार्मूला का यूज़ करके बन सकता है, तो एकदम आसान जाएगा। देखो इसमें क्या करना था पता है, <laughs> कुछ नहीं करना था। ऊपर वाला A cube minus B cube के फॉर्म में है, नीचे वाला उस फॉर्म में है, तो ये ए माइनस बी करना है। ए का value zero point one eight and B का वैल्यू एक्चुअली में क्या है, ज़ीरो पॉइंट वन वन है, ठीक है। इसको सॉल्व करो और आंसर बता दो। इतना आसान क्वेश्चन था।
<clears throat> ठीक है, अरे नहीं समझ में आया क्या एक्चुअली में क्या है, इसको मैं सॉल्व कर रहा हूँ, देखना। जीरो पॉइंट वन एट का क्यूब लिख सकता हूँ क्या, ए सॉरी स्क्वायर लिख सकता हूँ क्या, और यहाँ पर एक्चुअली प्लस होता है यार, मैं क्या लिख दिया हूँ देखो। तो जीरो पॉइंट वन एट का स्क्वायर होता और यहाँ पर माइनस में हो जाता जीरो पॉइंट वन वन का स्क्वायर, ठीक है, और नीचे में जो आता A square minus B square, हाँ ये हो जाता है एक्चुअली में ए माइनस बी है, मतलब zero point one eight minus zero point one one है, ठीक है, ये इसी रूप में है कि नहीं। अरे भाई A square minus B square divided by A minus B का वैल्यू दिया है, तो यहाँ पर ए प्लस बी आ जाएगा आंसर, ठीक है ना। यही होता था कि नहीं, A square minus B square is equal to A plus B into A minus B. तो ये इस रूप में क्वेश्चन है, तो आंसर यही हो जाएगा ए प्लस बी। तो जब इन दोनों को सॉल्व करोगे आप लोग तो point two nine is your answer, ठीक है। इतना बन गया कि नहीं, तो चलो आगे करते हैं हम लोग, आगे क्वेश्चन सॉल्व करना, आगे क्वेश्चन सॉल्व करना। Six point seven six minus two point two five and divided by में वन पॉइंट वन, इसको सॉल्व करके बताओ। ए बी का वैल्यू बस पता होना चाहिए <clears throat> उसके बाद तो एकदम आसानी से बन जाएगा। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या कि ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर है ना, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट सिक्स का स्क्वायर एंड माइनस हो जाएगा किसका स्क्वायर है पंद्रह का, तो वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर, तो A square minus B square divided by इन दोनों को जब माइनस करूँगा तो ये एक्चुअली में two point six minus one point five है, तो two point six plus one point five is your answer, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा फोर पॉइंट वन हो जाएगा ना, तो four point one is your answer, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करना, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो एट बाई ट्वेंटी सेवन, इसको ध्यान से बनाना, ठीक है, फॉर्मूला रूप में ही है, ठीक है, कौन सा फॉर्मूला यूज़ होगा वो आप लोगों को बताना है, ठीक है। डायरेक्ट सॉल्व मत कर देना, डायरेक्ट सॉल्व करोगे तो भी बन जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। देखो हर क्वेश्चन डायरेक्ट भी बन जाता है, लेकिन जब आपको समझ में आ गया ना कि ये फॉर्मूला के रूप में है तो उसको उसी रूप में ही बनाना, ठीक है ना, गलती से डायरेक्ट मत सॉल्व करना, अदरवाइज डायरेक्ट सॉल्व करना तो हम लोग सीख ही चुके हैं, ठीक है, पीछे में डायरेक्ट सॉल्व भी किए थे। आगे समझ में ये किस फॉर्मूला के रूप में है, इसको थोड़ा डिटेल में बता दूं क्या। ये एक्चुअली में टू बाई थ्री का क्यूब माइनस में वन बाई टू का क्यूब एंड डिवाइडेड बाई में टू बाई थ्री का स्क्वायर एंड प्लस में हो जाएगा वन बाई टू का स्क्वायर, या फिर ऐसा कर लो one by two into two by three and plus में हो जाएगा वन बाई टू का स्क्वायर। क्या फॉर्मूला है, A cube minus B cube is equals to क्या होता था, इज इक्वल्स टू क्या होता था भाई, A minus B multiplied by multiplied by A square plus B square plus C square. Formula मैं नहीं बताऊंगा, आपको समझ में आना चाहिए और यही आपका आंसर हो जाएगा two by three minus one by two. बस इसको सॉल्व करो आप, सिक्स एल सी एम आ जाएगा, दो दूनी चार माइनस तीन मतलब एक बटे छः, one by six is your answer. एकदम आसान क्वेश्चन था, ठीक है। और करें, <clears throat> ये फॉर्मूला के रूप में समझ में आना चाहिए कि कौन सा फॉर्मूला, उसके बाद तो आसानी से बना दोगे। मैं फॉर्मूला मैं पहले ही बोला कि बता चुका हूँ इसलिए नहीं बता रहा हूँ। उसके बाद देखना दो क्वेश्चन और कर लो, उसके बाद ना आज की क्लास ख़त्म करते हैं। Zero point zero zero eight plus zero point zero two seven plus में zero point zero zero one minus में zero point zero one eight and divide में हो जाएगा आपका zero point zero four plus zero point zero nine plus zero point zero one minus zero point zero six minus zero point zero three minus zero point zero two. बना लो इसको, एकदम आसान क्वेश्चन है, ठीक है। कौन से फॉर्मूला के रूप में है आपका, A square plus B square, A they A cube है एक्चुअली में, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C and is equals to क्या पढ़े थे हम लोग, A plus B plus C and multiplied by में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है। याद आ रहा है, बस उसी फॉर्मूला में आपको रखना है, minus A B minus B C minus C A, ठीक है। तो इस फॉर्मूला के रूप में दिया गया है, ठीक है। अब क्या है, इधर उधर करो, अपने से बनाओ, चलो बता दूं मैं, अभी तक बन गया होगा आई थिंक, पॉज करके बनाया करो, ठीक है। तो यहाँ पर से नीचे वाला जो टर्म है वो इस रूप में है, तो ये जो वैल्यू था आपका इधर नीचे कर दो, मतलब A cube plus B cube plus C cube divided by A square plus B square plus C square minus में A B minus B C minus C A, ठीक है, और is equals to A plus B plus C. तो आपको A plus B plus C का वैल्यू निकालना है और वही आंसर हो जाएगा। ए का वैल्यू क्या है, ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है, plus zero point three plus zero point one, ठीक है। इसको सॉल्व करो, आंसर बता दो। इतना आसान क्वेश्चन था, सोच के देखो, पॉइंट सिक्स, अदरवाइज इसको कितना लंबा सॉल्व करना पड़ता, ठीक है। बस आपको फॉर्मूला समझ में आना चाहिए कि ये किस रूप में दिया गया है। आया कि नहीं समझ में?
आया कि नहीं समझ में, जल्दी बताओ। <clears throat> चलो एक क्वेश्चन होमवर्क दे देता हूँ, फिर आज की क्लास ख़त्म करते हैं। होमवर्क दे देता हूँ zero point zero zero eight plus zero point zero two seven, zero point zero two seven minus में zero point one two five and plus में zero point zero nine. Direct solve मत करना, ये फॉर्मूला के रूप में है, ठीक है। डायरेक्ट सॉल्व भी करके देख लेना, ठीक है, लेकिन फॉर्मूला के रूप में सॉल्व करोगे तो जल्दी बनेगा। तो क्वेश्चन सही दिया हूँ कि नहीं, एक मिनट, हाँ सही दिया हूँ। तो इसको आपको सॉल्यूशन करना है और कमेंट में आंसर बताना है, जो भी देख रहा है इस लेक्चर को और जो भी समझ रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आज की क्लास ख़त्म करते हैं। होप आपको सब चीज़ समझ में आया होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.